पर आपका बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों सबसे पहले आप हमारे जेनल को सुस्क्राइब करें और बेल आइकन पर किलिप करें जिससे आपको हमारी वेडियूज के लेटेस्ट अपडेट मिलते रहें हैलो दोस्तों आप सब कैसे हैं आसा करती हूँ कि आप सभी अच्छे होंगे दोस्तों लोग प्रिये फसलते हो हाद लोहोडी मकर शंकरांती से एक रात पहले 13 जनौरी को देश भर में बहुत साह के साथ मनाये जाता है यह पर्व मुखे रूफ से उत्तरी राज्यों में अर्ठा होकर और बर्ष में आने वाले लंबे लंबे शमय के श्वागत के लिए आलाओ यानि कि आग जलाकर मनाये जाता है लोहोडी हर साल 13 जनौरी को मनाई जाती और सर्दियों की समाप्ति का या प्रति के हालंकि लोहोडी संक्रांती का समय अगले दिन सुबा आड़ ब चिंधित करने के लिए मनाया जाते हालंकि लोहोडी भी रभी फशल की कटाई से जुड़ा हुआ है इस दिन लोग लोग निरत्ते गिद्दा और भांगडा लोग लोहोडी में भूने वे मकई के फाहे भी डालते इस दिन लोग जबकि उसा में गुड़ गच्छक मुख्य होते हैं इसके इसके अलामा और भी इस औसर पर पतंक बाजी भी लोग प्री है लोहोडी वह पर्व है जिसे फशल के पर्व के रूप में माना जाता है और यह 13 जनौरी को मनाया जाता है जो संक्रान्थी से एक दिन पहले होता है यह तेवहार पूरे देश में उत्साह के स हात मनाया जाता है हिंदु और शिखिखों दवारा प्रमुफता से मनाया जाता है इसतोय में आती ही सीथ काली शंक्रांती पemic . उची और का प्रतीक का प etrतीक है जो लोग इसतोय को मनाते हैं वैसरे ए रंण deceived प्रिधान और दोने रंश सा टर् fonctionne और निर्ति करते हैं और इसकी द्वारा वह अधिक गर्मतापमान का श्वागत करते हैं लोग प्रसिद दितेवहार के गीत सुन्दर मुंद्रिये होग की धनू पर गाते भी हैं वह आग में पॉपकॉर्ण, रेवडी और मौंफली भी हैकते हैं इसकी दितेवहार का उस समय से मिलता है जब दूला भठी जो पंजाब के एक प्रसिद पॉनाईक नायक थे और मुगल समराट अकबर के खिलाब बिद्जोह का नेत्रित किया था उनकी बहादुरी के कारण वह पंजाब के लोगों के लिए एक नायक बन गए और लगभग हर लोड़ी गीप में उनके प्रति आभार बेक्त करने के लिए सब्द है यह तेवहार पंजाब में रभी फशलों की कटाई के मौशन की सुरुवात और सर्दियों को अंत का प्रतीक है लोग अपने उपस्तिती के साथ और बंवर फशल के लिए सूर देव को श्रद्धा और शुमन आरपित करने के लिए लोड़ी मनाते हैं पहली लोड़ी को नई दुलहन और नौजास सिसु के लिए बहुत सुब माना जाता है यह प्रजनन चमता को दर्शाता है और यह तेवहार किचानों के लिए भी बहुत महत्त रखता है भारतिय किलेंडर के अमसार रोई पोस्त के महीने में आती है और इसके बाद पतंगों का तेवहार मकर शंक्रानती आता है यह माना जाता है कि तेवहार शीत कालीन संक्रानती से गुजर जाने होने का अस्मरण कराता है या पंजाब में रवी फशलों के लिए फशल के मौसम के सुरुवात का भी प्रतीक है लोग अपनी उपस्तिती के साथ और बंपर फशल के लिए सूरे देव को स्रद्धा और शुमन अर्पित करने के लिए लोडी मनाते हैं कुछ की वंदंतियों का यह भी मानना है कि लोडी हालं की हौलिका की बहन थी जो भट प्रहलात के साथ आग से बस गई थी जटकी कुछ लोगों का मानने कि तेवहार का नाम लोबी के नाम पर संत कभीर की पतनी की नाम पर रखा गया था यह बतान तहे की लोग तोहार मनाने के लिए भी अलाव जलाते हैं हमारे देश में हर समधाई के लोग के लिए कुछ बिशेश तोहार मनाए जाते उन्ही में से एक होती है लोडी हमारे देश में हर साल पौश महीने में लोडी मनाई जाती है 13 जनौरे को लोड़ी का पर्व मनाया जाता है और यहां पर्व मुझ के रूप से उत्तर भारत और पंजाब में मनाया जाता है पंजाबी और शिक्ष समुदाई के लोग इस दिन एकत्त होकर यानि की इकत्था होकर खुशी और उल्लाश का पर्म मनाते हैं लोडी को सीत रुतिव का समापन भी की तरह भी देखा जाता है पंजाबी समुदाई में इस त्योहार को नई फशल के त्योहार के रूप में भी मनाया जाता है इस दिन लोग गिद्ध और भांगड़ा का नित्त भी करते हैं लोडी का त्योहार बगर संकरान्ती से एक दिन पहले मनाया जाता है केवल सिख ही नहीं बलकि सभी संगदाई के लोग इस तोहार को मनाते हैं शीत कालिन संक्रांति के अंत और रभी फशलो की कटाई का प्रतीक है इस दिन पंजाबी संगदाई के लोग नए और रंग भिरंगे कपड़े पहनते हैं देश ही नहीं विदेश में भी बसे पंजाबी संगदाई के लोग लोडी धूम धान से मनाते हैं लोडी के लिए लोडी के दिन आग में तिल, गूड, गजक, रेवडी और मौंग फली चड़ाई जाती है और आग के चारों तरफ चक्कर लगाकर सभी लोग अपने सुखी जीवन की कामना करते हैं माना जाता है कि लोडी के दिन साल की सबसे लंबी रात होती है और इस दिन से सरदिजित्यू का आन्ति भी माना जाता है यानि कि इस दिन से ठंड खतम भी हो जाती है दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो अपने परिवार चड़ो और दोस्तों में जरूर सेर करें चैनल पर नहें हैं तो सस्क्राइब परना ना भूलें ताकि आने वाली वीडियो की सभी नोटिफिकीशन आपको मिलती रहें ओम नमस्षिवाएं